परिचाए इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे प्रकाश की व्याख्या करना प्रकाश परावर्तन के नियमों की व्याख्या करना नियमित और विसरित परावर्तन की व्याख्या करना विभिन तरह के प्रतिविंबों की बनावट पर चर्चा करना, केलिडोस्कोप के कारिक करने की व्याख्या करना, प्रकाश प्राकिर्णन की व्याख्या करना प्रकाश क्या है? आप कई तरह की चीज़ों को देखते हैं, इस कमरे में ही आप कुर्सी देखते हैं, मेज और मेज पर रखे गुलदान को भी देख सकते हैं ये चीज़ें हमें तब दिखाई देती हैं, जब उस वस्तु से प्रकाश परिवर्तित होकर हमारी आँखों पर पड़ता है, यह दो तरह से होता है, या तो वस्तु से स्वयम प्रकाश निकलता है, या वस्तु पर किसी दूसरे माध्यम से प्रकाश पड़ता है इस इस्तिती में प्रकाश परवर्तित होकर हमारी आँखों तक आता है। इस प्रकार जब पूरी तरहा से अंधिरा रहता है तब प्रकाश की अनुपस्तिती में हम कुछ भी नहीं देख सकते। क्या आप चानते हैं कि प्रकाश भी ध्वनी की तरहा उर्जा का एक माध्यम है लेकिन इससे अलग है प्रकाश कैसे गती करता है? हम जानते हैं कि ध्वनी निर्वात में गती नहीं कर सकती लेकिन प्रकाश निर्वात के माध्यम से गती कर सकता है यही कारण है कि सूरे से निकलने वाला प्रकाश हमारे ग्रह पृत्वी तक पहुँच सकता है अगर हम प्रकाश के सुरोत के सामने किसी अपार दर्शी वस्तु को रखें तो प्रकाश का रास्ता विचलित हो जाएगा इस प्रकाश से अपारदर्शी वस्तु के पीछे छाया बन जाती है। इससे यह साबित होता है कि प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है। इसके अलावा हम इसे अपारदर्शी माध्यम से भी देख सकते हैं। परावर्तन का नियम प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है। जैसे हम किसी गेंद को दीवार पर मारते हैं और गेंद उचल कर वापस आजाती है। ठीक वैसे ही प्रकाश को किसी वस्तु पर गमन कराया जाता है तो वो चुटरा कर वापस आजाता है। पर सबसे महतपूर बात ये है कि जिस कोण से प्रकाश किसी वस्तू पर आपतित होता है, ठीक उसी कोण से वस्तू प्रकाश को परवर्तित करती है। कोण के बराबर होता है। इस प्रकार आई बराबर आर आपतन की सामाने अवस्ता में प्रकाश की किरण और परवर्तित किरण सभी एक ही पत पर अवस्तित रहता है। अधिक जानकारी के लिए क्लिक करें। दरपन जैसी समतल सतह से निकलने वाले परवर्तन को नियमित परवर्तन कहते हैं। पानी की सतह से निकलने वाली परवर्तन या बेहत चमकीली सतह से निकलने वाले परवर्तन भी नियमित परवर्तन के उधारण है। प्रकाश का नियमित परवर्तन ही प्रतिबिम्ब बनाता है। विस्रित परवर्तन तब होता है जब प्रकाश की किरण किसी लकडी या दीवार की सतह पर आपतित होती है। यह सते समतल या चमकिली नहीं होती। इस स्थिती में प्रतिबिम्ब नहीं बनता। ऐसी स्थिती में सतह के विभिन भाग, विभिन दिशाओं में आपतित किरण से परावर्तित होते हैं। हम ज्यादा तर वस्तूओं को अपनी आख से देखते हैं। ये हम तब देखते हैं जब इनकी सता से विश्रित परावर्तन होता है। बहुविध प्रतिबिम्ब एक सम्तल दर्पण वस्तू का एक प्रतिबिम्ब बनाता है। क्या आप बता सकते हैं कि दो सम्तल दर्पणों पर हम कितने सारे प्रतिबिम्बों को प्राप्त कर सकते हैं। दो सम्तल दरपण लें, इसे एक दूसरे के साथ दाई कूण पर वेवस्थित करें, जिसमें इनका किनारा मिल सके, इन दरपणों के बीच में एक मुम्बत्ती रखें, अब आप कितने प्रतिबिंबों को देख रहे हैं, आपको हैरानी होगी कि आप इन दो दरपणों में ती ऐसे ही हैरत भरे प्रतिबिंबों को देखेंगे, कैलिडोस्कोप, कैलिडोस्कोप क्या है? कैलिडोस्कोप एक नली होती है, जिसमें दरपण और रंगीन कांच के टुकडे या पत्थर के टुकडे होते हैं, जो खुपसूरत पैटर्न बनाते हैं. एक दरपण के रूप में जब आप इसे एक छोड से देखेंगे, तो पाएंगे कि प्रकाश दूसरे छोड से प्रवेश करता है, और रंगों का खुपसूरत समा बांध देता है. ऐसा इसलिए होता है, क्यूंकि जब नली घूमती है, तो दरपण से परावर्तन दूर हो जाता है. आईए, हम इस क्रिया कलाप को करके कैलिडोस को बनाएं. तीन समतल दरपण के टुकडे लें, और प्रिज्म बनाने में हमारा साथ दें. इसे एक गोल कार्ड बोर्ट नली करें, जिसमें हम देख सकें. कार्ड बोर्ट के अंदर पारदर्शी प्लास्टिक के टुकडे को जिपका दें. दूसरे छोर पर गोल समतल कांच की प्लेट को लगा दें. इस कांच की प्लेट में छोटे छोटे रंगीन कांच डाल दें. और शीशे की प्लेट से नली के छो प्रकाश का प्राकिर्डन पारिश होने के बाद हम आकाश में क्या प्रेक्षन करते हैं? जी हाँ, हम आकाश में कई रंगों वाला खुबसूरत इंद्र धनुष देखते हैं, लेकिन यह विभन रंग कहां से आते हैं? हम जानते हैं कि सूर के प्रकाश को सफेद रंग में वो लेखित किया जाता है। जब हम इस प्रकाश को काच के प्रिज्म से गुजारते हैं, तो यह सात रंगों में विभाजित हो जाता है। इसका मतलब यही हुआ कि सफेद प्रकाश की किरण अपने संगठन रंग से अलग हो जाती है। इन रंगों का समुहूं सफेद प्रकाश के पैक्टरम को प्रदशित करता है। इस प्रकार सफेद प्रकाश के अपने संगठन र उप्रोग्त आधार पर हम कह सकते हैं कि सफेद प्रकाश का प्राकिर्डन बारिश की बूंदों से हुकर गुजरता है, तो इंद्रधनुश बनता है, इन रंगों को हम निम्नक्रम में देख सकते हैं, बैगनी, गहरा नीला, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल, इसे अंग सारांज आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेब में दोहराएं प्रकाश उज़ा का एक रूप है, जिसके माध्यम से हम चारों और की चीज़े देखते हैं क्यूंकि इसके माध्यम से प्रकाश परावर्तित होता है, प्रकाश सरल रेखा में गमन करता है जब किसी दर्पन पर प्रकाश की किरण परती है, तो वह प्रकाश के पत को मूर देती है परावर्तित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदू पर अभिलंब ये की ही तल में होते हैं दरपन की तरह सम्तल चीजों से निकले परावर्तन को नियमित परावर्तन कहते हैं। दीवार की तरह खुदरी चीजों से होने वाले परावर्तन को विसरित परावर्तन कहते हैं। कैलिडोस्कोप एक नली है, जिसमें दरपन और रंगीन काच के टुकडे होते हैं, या फिर खुपसूरत पैटन पर बने चमकते हुए पत्थर के टुकडे होते हैं, कोई दर्शक इसे एक छोड से देखता है और दूसरे छोड से प्रकाश अंदर आता है, तब इसमें घूमत हुए परावर्तन के कारण रंगों का खुपसूरत पैटन बनता है, जिसका नजारा अध्भूत होता है, अपने संगटक रंगों से सफेद प्रकाश का अलग होना प्रकाश का प्रकीनन कहलाता है.